मेरे साथ बोलिए भारत मता की क्यों भई आप लोगों की आवाज को क्या हो गया है ऐसे बोलते हैं भारत मता की जए मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए उठाईए दोनों हाथ बंगाल में परिवर्तन का मुठी भिंचिये और कलकत्ता में मम्ता दिदी के कान तक पहुचे ऐसे बड़े अवाज से बोलिए भारत मता की मंच पर उपस्तेत बंगाल भारतिय जन्ता पार्टी के द्यक्स स्रिमान दिलिब गोजी मेरे मित्र और पार्टी के महासचेव बाई कैला स्विजेवर्गिय जी राष्ट्रे उपाद्जक्स मुकुल रोई जी हमारे नेता राहूल सिना जी कैंद्रियम मंत्री देवस्री चोद्री जी जोतिमान महतो जी स्रिमती लोकेट चेटर जी जी सौमित्र खान जी हमारे राज्यसभा के सांसद स्वपन दादा स्रीमती भारती गोज जी स्रिसन्याल दत्ता जी और मंच पर उपस्पित सभी पार्टियों से कॉंग्रेस, CPM, ट्रिन्यमूल सभी से आज भारतीय जन्ता पार्टी जोइन किये हुए MLA, जिलाज़ पंचायत अध्यक्स, कांसिलर, जिलाज़ अध्यक्स, बोड़ निगम के अध्यक्स, भाईयो बैनो और आज के समारम के कैंद्रबिंदू, भाई सुबेंदू, अधिकारी जी और आज आसी विराट जन्त सभा में आए हुए प्यारे भाई और बैनों, आप सभी का मैं रदय से स्वागत करता हूँ मित्रों सबसे पहले मैं महान भूमी को प्रणाम करना चाहता हूँ क्योंकि यही भूमी है जहां इसी इक्षेत्र में महान सिक्षाशात्री हमारे इस्वर्चंद्र विद्धासागर जी का जन्म हुआ यही भूमी है जहां पर पूरे देश के युवा आज भी प्रेना लेते हैं ऐसे सही खुदी राम बोज का जन्म जहां पर हुआ मित्रो खुदी राम बोज जी का आज मैं उनके घर पर जाकर आया हूँ उस माटी को कपाल पर लगाकर आया हूँ उनके जजबे की कल्पना करिये 18 साल का लड़का हस्ते हस्ते हाथ में गीता लेकर वंदे मात्रम के मंत्र के साथ फांसी के फंदे को चुम कर अपना बलिदान देता है और उस वक देश बर के युवाओं में खुदी राम बोज के नाम की धोती पहनने की एक फैसन पड़ गई थी यही खुदी राम बोज की यह भूमी है यह भूमी को मैं बार बार प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं मित्रों में यहाँ पर पूर्वा मुक्यमंटरी अज्याई मुट्खर जी पूर्वसांसद सतीस सामन और हमारे जन्सं के पूर्वसांसद दूर्गाचरण बेनर जी को भी याद करना चाहता हूँ मित्रो आज हमारे साथ एक MP, नौ MLA, एक एक्स मिनिस्टर, एक MOS, पंद्रा काउंसिलर, 45 चेर्मेन और जिल्ला पंचायद के दो अध्यत जुड़े हैं सुभेंदू भाई के नेत्रुत में, कॉंग्रेस, त्रिनमूल, CPM, सब पार्टी से अच्छे लोग, आज भारतिय जन्ता पार्टी में, नरेंद्र मोदी के नेत्रुत में काम करने के लिए भाजपाज हो जोड़े हैं। दीदी कहती है कि भारतिय जन्ता पार्टी दल बदल कराती है। दीदी मैं आपको याद कराने आया हूँ, आपकी मूल पार्टी कौन सी है। त्रिनुमूल कौंग्रेस थी क्या। जब आप कौंग्रेस छोड़कर त्रिनुमूल बनाई, जब वो दल बदल नहीं था। आज भाई सी वो जुबेंदू, अन्याय के खिलाब, बंगाल की जन्ता के सोशन के खिलाब, आपका साथ छोड़कर मोदी जी के साथ आ रहे हैं। आपको दल बदल नग रहा हैं दीदी। मगर दीदी, ये तो सुरुवात है, चुनावाते आते हैं, आपकेली रह जाएगी। चुनावाते आते हैं, जिस प्रकार की सुनामी को मैं बंगाल में देख रहा हूं, मित्रो, इसकी कल्पना सायद ममता दीदी ने नहीं करियोगी। इसका कारण है, इतने सारे लोग क्यों पार्टी छोड़कर भारतीय जन्ता पार्टी में आते हैं, क्योंकि मित्रो, एक आदमी जब बदल बदलता है, तो काफी सोच विचार कर बदलता है। क्योंकि ये जो लोग आ रहे हैं, वो मा, माटी, मानूस के नारे के साथ निकले थे। नारा किसी भी पार्टी का हो बुरा नहीं होता, मगर आपने क्या करा? मा, माटी, मानूस के नारे को तोलबाजी, तुरुष्टी करण और भतिजावाद में परिवर्तीत कर दिया। करोणों युवाओं का भविश्ट आपको नई दिखाई पड़ता है, आपकी नजर में अपना भतिजा है, कब इसको मुख्यमंत्री बना दे, कब इसको मुख्यमंत्री बना दे। मैं पूछने आये हूँ बंगाल के युवाओं को, क्या दोस है आपका, क्यू विकास बंगाल में नहीं हो रहा है, मैं पूछने आये हूँ बंगाल के किसानों को, मोदी जी जो छे हजार रुपिया भेज रहे, बंगाल के किसानों को क्यू नहीं मिल रहा है, डेश के दख क किसानों को 95,000 करोड रुपिया मिल गया मगर बंगाल के किसानों को भूटी कौडी नहीं मिली क्यूंकि मम्ता दिदी उनकी सूथी ही नहीं बेचती है मित्रों देश पर में जो गरीब आगनी उसको पांच लाख रुपिये तक की सभी स्वास्त सुवीदाए प्री ओप करेंद्र मोदी जी देते हैं बंगाल के घरीबों को मिलनी चाहिए और नहीं मिलनी चाहिए जड़ा बोलिये जोर से बोलिये मिलनी चाहिए और नहीं मिलनी चाहिए ये मम्ता दिदी है तब तक बंगाल के गरीबों को आई उस जमान भारत योदना का फाइदा नहीं मिलेग वो मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए जोर से बोलो मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए मगर किसान भाईयो जब तक आप ए ट्रिनमुल कॉंग्रेस को उखाड कर नहीं फैंक देते आपको ये 6,000 रुपया नहीं मिलने वाला है मित्रो धेर सारी योधना है अभी एक किसान के घर पर मैं भोजन करकर आया मैंने पूछा कि 6,000 रुपया मिला है उन्होंने कहा नहीं मिला है मैंने बोला एक घर कहां से बनाया कहां से लॉन ली तो उसने कहा लॉन नहीं ली मोदी जी ने प्रजानमंत्री आवास योदना का घर मुझे दिया है इसमें बैठ कर आप भूजन करें मित्रो बंगाल के करीब को मोदी जी जो भेजना चाहते हैं वो नहीं मिलता है और आज सुबे में अखबार देखता था कुछ बड़ बोले नेताओं ने कहा त्रिनु मुल्को कोई हरा नहीं सकता मैं उनको याद कराना चाहता हूँ कि संसत के चुनाव के अंदर आप कहते थे बीजेपी का खाता नहीं खुलेगा हमारे दिलिव घोष की अध्यक्सा में मोदी जी के नेत्रुतों में अठाड़ा से ज्यादा सीटे बंगाल की जन्ता ने दी है और दिदी कान खोल कर सुन लो अज लाखों लोगों की हाजरी में कहने आया हूं में जब विदान सभा के चुनाव का परिणाम आये परिणाम देख लेना इस बार 200 सीटों से ज्यादा सीटों के साथ भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बढ़नी जारी है क्यूंकि आपने आपने वादा किया था बंगाल के विकास का बंगाल का तो कोई विकास नहीं हुआ यहाँ पड़ टोल बाजी बढ़ गई गुन्डों को सरन मिली आपने वादा किया था ब्रश्टा चार हटाने का मोदी जी ने अमफान तुफान के लिए जो पैसे बेजे सारे के सारे त्रिने मुलके गुंडों के पॉकेट में चले गए मित्रों पॉकेट में मोधी जी ने कोरोना के कालखंद में गरीबों के लिए आठ महीने तक नाज बेचा सारा का सारा नाज तीने मुलके गुंडे चपत कर गए बंगाल के गरीबों को नहीं मिला हाइकोट ने ओडर करना पड़ा किस कि स्येजी से जहाँ जो ममतादीदी सर मानी चाहिए आपको सर मानी चाहिए घरीब के बेच कानाज आपकी पार्टी के कारकता लूट कर ले गए इसलिए आपको बंगाल की जंता नहीं जाती है मित्रो अभी अभी हमारे पार्टी के द्यक्ष्रिमान नड्ला जी आये थे उनके गारी के कौनवे पर बड़े पथर मार कर हमला किया गये है। दीदी क्या आप समत्ती हो कि इससे हम डर जाएंगे क्या हमारे तीन सो से ज्यादा कारेकरता की जाने गई है मगर दीदी सुन लो जितनी हिंसा करोगी भारतिय जन्ता पार्टी का कारेकरता इतनी जोड से आपका सामना करेगा मित्रो या पश्य पेदनीपुर में हमारे बच्चु बेरा को मार दिया जग्डल से मिलान हलगर को मार दिया हावडा से किंकर माजी को मार दिया कुछ बियार से रोहिदा स्विश्वास को मार दिया आरामबाग से आमीर अलिक खान को मार दिया जार ग्राम से रामपदा बेरा को मार दिया कांठी से सेक अजहर को मार दिया बिर्भुम से संक्रीब बागडी को मार दिया विश्रुपूर से गोपाल चंद्रपाल को मार दिया और पूर्वल्या से सिसुपाल सोसीज को मार दिया कितने लोगों को मालूप है, ये लाखों लोगों की भीर देख लिजे दिदी, पूरी बंगाल आज आपके खिलाब हो गया है, पूरा बंगाल आपको हटाने के लिए एक साथ है, मुझे बताओ भाईो बेनो, बंगाल के अंदर परिवतन करना है या नहीं करना है, जोर से बो बंगाल की जन्ता की आवाज है, मित्रों, मैं आज ज्यादे बात करना नहीं चाहता, आपको सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूं, बंगाल के किसान की समस्या का हल, मोधी जी के नेत्रतों में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनाने, बंगाल के मर्दुरों का समस्या का समधान, मोधी जी के नेत्रतों में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनाने, बंगाल के अंदर आए दिन भंधमा के होते हैं, इसको बंद करने का काम, मोधी जी के नेत्रतों में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनाने, इस सारी समस्याओं का समधान, केवल औ हम सभी भारतिय जनता पार्टी के कारकताओं ने त्रिनमुल कॉंग्रेस को हराने के लिए काम करना है आज कॉम्मिनिस्ट पार्टी कॉंग्रेस और त्रिनमुल कॉंग्रेस से जो यहां पर आये हैं भारतिय जनता पार्टी जोइन किये हैं बाई सुभेंदो उनके सारे साथी कॉम्मिनिस्ट पार्टी के MLA उनके साथ ही कॉंग्रेस पार्टी के XMP MLA उनके साथ ही इस सभी का मैं आज मन से भारतिय जंता पार्टी में स्वागत करता हूं और बंगाल की जंता का अंत में आहवान करना चाहता हूं कि एक बार आपने तीन दसक तक जड़ा सुनो भईया तीन दसक तक कॉंग्रेस को में नहीं दिया रिखा है न कॉम्मिनिश्ट पाँफिक को 27 सब मोका दिया रिखा है नहीं दिया मम्ता दिदी को 10 साल रिखा चानका पार्टी को पांगाल को सोनार भांगला बना कर रहे हैं मुझे बताइए भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनाएंगे जोर से बुलिया बनाएंगे मोदी जी के हाथ मत्बुत करेंगे यहाँ पर त्रिनमुल कॉंग्रेस को उखार कर फैंक देंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए उठाइए दोनों हाथ विजय के निश्चे की मुट्टी बिचे और मेरे साथ बोलिए जय स्री राम जय स्री राम भरत मता की वन्दे वन्दे धन्यवाद माननियो सराष्ट्र मोंत्री महासोय के कितार मुल्लवान